जय श्री राम। बहुत स्वागत आपका आपकी अपने बेहद खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ आपका अपना आचार्य राज मिश्रा। संतान को लेकर के कौन से राशि वाले जातक जातिका सबसे ज्यादा परेशान रहते हैं और अगर सबसे अधिक परेशान रहते हैं तो आखिर उनको क्या करना चाहिए ताकि संतान से रिलेटेड प्रॉब्लम ना हो। संतान से रिलेटेड कौन से जातक जातिका परेशान रहते हैं और आखिर करना क्या चाहिए, तो मेष से लेकर के मीन तक हम पूरे इस विषय पर चर्चा करेंगे। ध्यान रखिएगा, ये टॉपिक सिर्फ उनके लिए जो संतान ना होने से परेशान हैं या संतान होने के बाद परेशान हैं। इन सभी विषयों पर किस राशि के जातक जातिका को मिलती है किस प्रकार की संतान, ये सारा विषय रहेगा। सो मेष राशि के जो जातक जातिका हैं वो, क्योंकि संतान एक अच्छी प्राप्त होती है और प्रसिद्ध संतान प्राप्त होती है, इसमें दो राय नहीं है, लेकिन मेष राशि वालों को संतान हमेशा लेट से प्राप्त होती है, यह देखा गया है। और संतान के क्रोधी स्वभाव होने के कारण मेष राशि के जातक जातिका को कि जो संतान होती है वो क्रोधी होती है, अपने मन की करने वाली होती है, परिवार की बातें नहीं मानने वाली होती है, जिसके कारण ज्यादा परेशान रहते हैं मेष राशि के लोग। लेकिन मेष राशि की जातक जातिका की संतान को सरकारी नौकरी सबसे अधिक मिलती हुई देखी गई है। जनरली प्रथम संतान पुत्र प्राप्त होती है। खैर, इतनी लंबी बात करना थोड़ा मुश्किल होगा। अगर हम वृष राशि के जातक जातिका की बात करें तो प्रथम संतान कन्या प्राप्त होने का संयोग ज्यादातर रहता है, लेकिन मिथुन राशि वृष राशि की जातक जातिका की संतान बहुत समझदार प्राप्त होती है। जो संतान की प्राप्ति होती है बहुत समझदार संतान की प्राप्ति होते हुए देखा गया है। हां, बचपन में क्रोध ज्यादा उत्पन्न होता है और उसके गलत डायरेक्शन में जाने का, मित्रों में अत्यधिक इन्वॉल्व होने का संयोग सबसे अधिक रहता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। बट साइंटिस्ट, डॉक्टर, सीए इत्यादि के क्षेत्र में जाकर के वृष राशि के लोगों की जातक जातिका नाम कमाते हैं, बच्चे संतान जो है वो नाम कमाते हैं। मिथुन राशि की अगर हम बात करते हैं सो ऐसे कंडीशन में मिथुन राशि के जो जातक जातिका हैं, उनके जो बच्चे, जो मिथुन राशि के लोगों के बच्चे हैं, कन्या संतान ज्यादा पैदा होने का योग रहता है सबसे पहले, लेकिन उनका जो स्टार्टिंग जो बच्चों का व्यवहार रहता है, जो उनके कार्य करने का तरीका रहता है, उससे पेरेंट्स बहुत परेशान रहते हैं। Because जो आ, मिथुन राशि के लोग हैं उनके बच्चे आ, फिल्म इंडस्ट्री में, मीडिया इत्यादि में जाने का, सिंगिंग में जाने का, फैशन डिजाइनिंग में जाने का विचार करते हैं और पेरेंट्स हमेशा अगेंस्ट रहते हैं। इसलिए बच्चों को और पेरेंट्स को लेकर के हमेशा प्रॉब्लम फेस करते देखी गई है। कर्क राशि के जो जातक जातिका हैं, उनका जो बच्चे हैं वो जनरली क्रोधी होते हैं और क्रोधी होने के कारण मन बहुत परेशान रहता है, उनके साथ रिलेशन हमेशा डिस्टर्ब सा रहता है, इस प्रकार देखा गया है। खैर उस पर बात भी करूंगा, अगर क्रोधी हो तो क्या करना चाहिए, इस पर भी आगे हम चर्चा करेंगे। सिंह राशि के जो जातक जातिका हैं, उनके बच्चे क्रोधी होते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, बहुत गुस्सैल होते हैं, लेकिन बहुत समझदार भी होते हैं। थोड़े समय पर बहुत गुस्सा कर जाते हैं, फिर थोड़े समय बाद उनका गुस्सा शांत हो जाता है और नॉर्मल बातें करने लगते हैं। इस प्रकार की परिस्थिति देखी गई है। कन्या राशि के जो जातक जातिका हैं, उनके जो बच्चे होते हैं परिवार से अलग बैठना पसंद करते हैं, परिवार के साथ बैठना ही नहीं पसंद करते हैं। उनको लगता है कि नहीं, जनरली माता पिता से अपनी बातें शेयर नहीं करते हैं, परिवार के साथ बैठते नहीं हैं, खाना नहीं खाते हैं, उसको लेकर के बहुत परेशान रहते हैं। और सिंह राशि और अगर देखा जाए कन्या राशि, तो ऐसे लोगों को संतान लेट भी पैदा होती है। तुला राशि के जो जातक जातिका हैं, उनकी जो संतान होती है उसका भी इसी प्रकार की परिस्थिति होती है कि आपके बच्चे आपसे अपनी बातें शेयर नहीं करते हैं, बातें छुपाते हैं, अलग बैठना पसंद करते हैं और उनका व्यवहार होता है कि हमको सब कुछ आता है। उनको लगता है कि वो पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ काम कर रहे हैं, लेकिन शायद उनके पेरेंट्स सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। इस प्रकार की जो इच्छाएं रहती हैं, इस प्रकार की परिस्थितियां रहती हैं। अगर हम वृश्चिक राशि की जातक जातिका की बात की जाए, संतान बहुत कोमल होती है, अच्छी होती हैं या होते हैं, लेकिन जल्दी रोने वाले या जल्दी उदास हो जाने वाले या जल्दी परेशान हो जाने वाले, इस प्रकार के संतान की प्राप्ति अगर देखा जाए तो वृश्चिक राशि के जातक जातिकाओं को होती है। अगर हम बात करें धनु राशि के जातक जातिका, संतान जनरली पुत्र होने का सबसे पहले योग होता है। बहुत जल्दी क्रोधित होते हैं बच्चे, संतान लेट होती है धनु राशि के जातक जातिका की, लेकिन बच्चों के क्रोध से उनके अड़ियल व्यवहार को लेकर के धनु राशि के लोग बहुत परेशान रहते हैं, ऐसा देखा गया है। मकर राशि में कन्या संतान होने का बहुत ज्यादा योग रहता है, लेकिन आ, संतान का जो कद होता है मध्यम होता है, अच्छे लुक की संतान की प्राप्ति होती है। बट उनका जो विचार होता है, मकर राशि के लोगों के जो संतान का विचार होता है वो generally fashion designing, modelling, media industry या फिल्म इंडस्ट्री की तरफ झुकाव ज्यादा होता है, सिंगिंग की तरफ झुकाव ज्यादा होता है। तो स्टार्टिंग में पेरेंट्स उनके नेचर को लेकर के ज्यादा परेशान रहते हैं, ऐसी परिस्थिति देखी गई है। कुंभ राशि के जातक जातिकाओं की संतान बड़ी समझदार होती है। हाँ, स्टार्टिंग में थोड़ा पेरेंट्स के साथ उनका बनाने में थोड़ी दिक्कत होती है, एक दूसरे के साथ जो बिहेवियर है वो समझ नहीं आता पेरेंट्स को उनका संतान का, इस कारण से ज़्यादा परेशान रहते हैं। बट आगे चल करके बहुत कामयाब होती है संतान, सीए, डॉक्टर, साइंटिस्ट, रिसर्च इत्यादि के क्षेत्र में जाकर के सफलता प्राप्त करते हैं। मीन राशि के जो जातक जातिका हैं उनकी अगर संतान को लेकर के बात की जाए, कन्या संतान की सबसे पहले प्राप्त होने का योग होता है और संतान बहुत कोमल स्वभाव की संतान, जिसको बहुत इमोशनल संतान की बात की जाए, यानी थोड़े डांटने पर रोने लगना, अलग हो जाना, गुस्सा हो करके बैठ जाना, जल्दी खाना ना खाना, संतान की हमेशा एक शिकायत रहती है कि मेरे मम्मी पापा तो मुझे समझते ही नहीं हैं, मेरे से बात नहीं करते, मुझसे प्यार नहीं करते। इस प्रकार की हमेशा जो शिकायतें हैं वो देखी गई हैं। संतान को लेकर के क्या ऐसा करना चाहिए जिससे संतान और पेरेंट्स के बीच का रिलेशन बहुत अच्छा रहे, इस पर भी हम एक वीडियो आप सबके लिए लेकर के आएंगे। सो प्लीज़ सब्सक्राइब और फॉलो करके रखिएगा और कमेंट करके रखिएगा कि आपकी संतान कैसी है, जरूर लिखिएगा। हम नए कार्यक्रम में आपके साथ बात करेंगे। रात को नौ बजे, दोपहर को बारह बजे आता हूं लाइव, आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री राम।